13.1.2 गोलिय सतहों पर परावर्तन हमने पिछले अध्याय में परावर्तन के नियमों के बारे में जाना था परावर्तन के ये नियम समतल सतहों के साथ साथ सभी प्रकार के वक्री सतहों पर भी लागू होते हैं यदि हमें किसी वक्री सतह पर पढ़ने वाले प्रकाश किरण का आपतन कोण पता हो तो हम परावर्तन कोण भी ग्याद कर सकते हैं आपतित किरण द्वारा सतह के अभिलम से बन रहे आपतन कोण को ग्याद करने के लिए हमें सतह पर अभिलम को ग्याद करना होगा वक्री सता पर अभिलम समझने के लिए आईए हम दिया गया क्रिया कलाब करें क्रिया कलाब तीन एक रबर का छोटा सा बॉल ले और इसे एक ही अनुप्रस्त तल से दो समान भागों में काट लें बॉल के बाहरी वक्री सता पर एक सीधी रेखा में कुछ ओल पिन लगा लें जैसा चित्र में दिखाया है ये सभी पिने बॉल के तल के अभिलम लगाई गई है ओल पिने दूर फैलती अपसरित होती नजराएंगी अब यदि हम बॉल के अंदर की सता पर ओलपिने लगाएं तो आप क्या देखते हैं बॉल पर अभिलम्बित ये सभी ओलपिने एक बिन्दू पर मिलती अभिसरित होती नजराती है इस क्रिया कलाब द्वारा हम जान सकते हैं कि गोली सतह पर अभिलम की दिशा क्या होती होगी उत्तल दर्पन बॉल के बाहर की सतह के समान है जबकि अवत्तल दर्पन बॉल के अंदर की सतह के समान है चित्र चार ब अफ्तल सता में सभी पिने एक बिंदू पर मिलती नजर आती हैं जिसे वक्रता केंद्र कहते हैं जामिती के अनुसार किसी वक्र के केंद्र बिंदू से वक्र के सता पर पढ़ने वाली रेखा सता पर लंब वत होती है अर्थात हम कह सकते हैं कि वक्री दर्पन के वक्रता केंद्र से दर्पन के किसी भी बिंदू पर खीची गई रेखा वक्री दर्पन पर अभी लंब होती है चित्र पांच चर्चा करें क्या आप बता सकते हैं कि अवतल दरफण पर पढ़ने वाली समानतर किडने एक बिंदू पर मिलती हुई जबकि उतल दरफण में एक बिंदू से फैलती हुई नजर आती हैं। क्यूं। प्रकाश कीरण S के लिए अभिलम से बना आपतन कोण, कोण I, अभिलम से बने परावर्तन कोण, कोण R के बराबर होता है, कोण I, पराबर कोण R